Welcome to my YouTube channel आज की lecture में हम लोग number of electrons निकालना सीखेंगे जो की कतायन और नायन रहे हैं इसलिए हमने लिखा हुआ है heading How to find the number of electrons in case of ions ions में क्या आता है? कतायन भी आता है और नायन भी आता है इसके पहले वाले lecture में हम लोग ने क्या कहता है इसके बात करना है देखो यहां पर electron, proton, neutron की भी बात होती है लेकिन proton और neutron का जो निकालने का तरीका है वो पुराने वाले formula से ही match करता है उसमें कोई भी change नहीं है इसका reason क्या change ना होने का देखो ions कैसे होते है एक होता है cation, एक होता है anion अजा होता है एक होता है cation, और दूसरे क्या होता है anion cation कैसा होता है? यह positively charged होता है anoion कैसा होता है? यह negatively charged होता है positive charge कब देल होता हैoso and negative charge कब देल होता है इसके बारे बात करते Perster cat NAT eben called b advertising फ N हो से बातेव ubiquoop push को एक्सट्रोन Commissioner से electron बाहरोँ निखल जात होता है ठीके तो proton और neutron को रोल ही नहीं है यहां पे तो proton neutron निकालने का जो तरीका को पुराने वाले फॉर्मले से ही मैच करता है लेकिन electron के हाँ पर थोड़ा सा बता जाता है क्या या दखना है in case of cation मतलब positive charge है वहाँ पर number of electron क्या होंगे निकल गया होंगे यहां हमने बोला CO3 two minus हमने का कि आप बता है number of electrons कैसे होंगे ठीके अब देखो अगर मालों हमने CO3 two minus two minus को मतलब क्या हुआ अनायन को मतलब क्या हुआ इसने गेन किया electron गेन एलक्ट्रान इसने जो इस प्सीज है उसने elektron को गेन किया कितने कर दोड़ेंगे अब डिको कार्वन के टॉमिक नमबर जो को वही नम्बर अफ एलेक्रों के वह थीक है आप इसको मुझ लिखते हैं कितना होगा जरणा कारम ड़ो दॉबड़ेंगारो दॉम्बर के वराबर होताया ठीक है और प्लस। अब ऑक्सिन कितने हैं, तीन ऑक्सिजन हैं, होता क्या है, ऑक्सिन के ऊपर नंबर अफ एलक्रोन कितने होते हैं, 8 होते हैं, 8, 3 जा 24, यहाँ पहले 8 लिख देते हैं, 7 इसको ब्रैक्ट में कर दिया, अब 2 मानिस लिखा मतलब दो एलक्रोन और एक्स्ट्रा आरहें, तो प्लस 2 यहां पर लगा दो, इस तरीके से हम लोग क्या करेंगे, नमबर ओफ एलक्ट्रोन को फांड़ाट करेंगे, कितने नमबर ओफ एलक्ट्रोन होंगे, जो जाना देखना होगा, यह हो जाएगा 6, और फ्री यह जाएगा 24, 34 यहां पर लगाते हैं कि बाहरा प्लस 2 करतेंगे तो यह जाएगा 32 कितना हो गया 32 एलक्ट्रॉन होगा किसके अंदर CO32- के अंदर इस तरीके से नंबर ओफ एलक्ट्रॉन को हम लोग किसी भी स्पीसीज है चाहे वो कटायन हो या फिर अनायन हो हम लोग आसानी से फांड आउट कर सकते हैं चलो एक और एक और एक्जामपल लेते हैं कि कैसे और सॉल्व करेंगे जैसे माल हमने यहां पर एक्जा कितना हो जाएगा 8 हो जाएगा ठीक है मले तोटल लगा मतलॄ ऐलेटर एड़ हे णूपढ़ को या उसे कितना हो और यह 1 उस्ते थैपन के सब्सक्राइगा सिस्टेण फ्रोन कहां हों यहां पर लगांडे डेक्टन की कितना जागा 628 हो गए हैं आपे 639 हो गया ठीक है स्वारी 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 स्वार्ट हो गया तीन एक चार्ट 48 हो गई है और प्लस आपर 2 करते हैं कितना आ गई है 50 एलेक्ट्रॉन होते हैं किसके अंदर SO42- के अंदर 16 यहाँ पर यह आ गया थर्टीटू के साथ हमने एड के 48 हो गया प्लस तू 50 एलेक्ट्रॉन किसके अंदर SO42- आगे हमालों कोश्टन ऐसा बोल दिया गया बताओ 2 इंटू 10 की पावर 5 आयन है हमारे पास किसके SO42- के तो बताओ नंबर ओफ एलेक्ट्रॉन कितने हुए यहां पर अब देखो कोश्टन को थोड़ा सा हुमाय गया है बोला कि इतनी इस्पीस है यह एक इस्पीस का आगया SO42 देखो ऐसे कोश्टन में क्या करना होता है हमको SO42- के एलेक्ट्रॉन निकालना है उसको 2 इंटू 10 की पावर 5 से सेवन ली सकते हैं ऐसे आगे 10 की पावर 7 इलेक्ट्रॉन होगा इस तरीकेस आसानी से हमने कोश्टन को सॉल्व कर सकते हैं काफी आसान है इलेक्ट्रॉन को निकालना ठीक है अब देखो इस तरीकेस हमने इसको सीख लिया आपको वा पूस्ते आप आप अगोस्ते आप लोग आप लोग सीख प्रोटॉन और मुझे बथी नीथा हुगा तरीका नीथी नीथा नीकालना यह ल 추b सकतके तहर्म सोलगल प्लेस का लियाँ लेना होगा कि प्रोट्वश हसा कुछ नहीं होता है करना क्या है मायनस जेट करना मतलब क्या हुआ कि आप लोग को कि आप दोनों को माइनस कर दोगे आप लोग को जेट भी मिल जाएगा कि नंबर ऑफ नूड्रों वह पर कितने है अप्रटरो टरिकां के बताए गिया यह कैसे निकालोगे इस तरीके से हम लोग किसी भी कतायन और अनायन के अंदर solve कर सकते हैं कि कितने number of electrons उसके अंदर है, protons कितने हैं और neutrons कितने हैं काफी आसान तरीका है, इसका पहला लेक्चर आप लोग जरूर देखिएगा जहां पुमने अच्छे से बहुत समझाया हुआ है, किस तरीके से neutral species के अंदर भी electrons निकाले जा सकते हैं ठीक है, अच्छा इसका एक question करा देते हैं, इसे मालब मेरे पास है species इसे 4,2 मानिस ही है, इसमें proton निकालना मुझे बताओ कितना होगा, इसमें सलफर कितना हो जाएगा सिस्टीन प्लेस 48 जा हो जाए 32, कितना आगे 48 electron पर ही छोड़ देना है इसको ठीक है, ऐसे करना है proton को और अगर neutron निकालना है एक एक के बारे मेरे सोचना पड़ाएगा कैसे सोचो कि देखो सिस्टीन अब मुझे निकालना है neutron कितना होगा, इसमें सकते हैं कि यहाँ पर electron और neutron दोनों ही बराबर होंगे जो कि 48 के equal होंगे आप लोग ऐसे तमाम एक्जाम पर सॉल्व किजिएगा और जिसका भी एंसर नहीं आएगा आप लोग मुझे बताएगा एक पर्टिक्लर वीडियो बना लेंगे और सॉल्विंग का और वहाँ पर वह सारे कोश्चेस हम वहाँ पर सॉल्व करेंगे थैंक्स फॉर वाचिंग